इंदौर के देवल वर्मा कचरे से करते हैं कमाल, अब तक वा 3,000 किलो कचरे से 400 से अधिक बेमिसाल मूर्तियां बना चुके हैं और उनका लेटिस्ट क्रियेशन है साड़े 8 फीट लंबे पवन पुत्र हनुमान इन्हें उन्होंने पूरी तरह से पीतल और स्टील के स्क्रैप से बनाया है देवल बचपन से ही जुगाडू कला के शौकीन रहे हैं बचपन में वो पेन के धकन, बटन, खील जैसी बेकार पड़ी चीजों से गाड़ियों के छोटे-छोटे मॉडल्स बनाया करते थे मेकैनिकल इंजीनिरिंग करने के बाद भी उन्होंने नौकरी करने के बजाए अपने पैशन को चुना घर वाले उनके इस फैसले के खिलाफ थे और शुरू में आमदनी भी बहुत कम थी पर वो मेहनत करते रहें आखिरकार उन्हें काम्याबी तब मिली जब उन्होंने कचरे में पड़े मेटल से डिजाइन किया हारले डेविट संस का ओफिशल लोगो आज देवल के क्लाइंट्स भारत में ही नहीं दुनिया भर में है आपको देवल का कौन सा क्रियेशन सबसे ज्यादा अच्छा लगा हमें कमेंट में जरूर बताए ऐसी ही और दिल्चस्प कहानियों के लिए दब्बेजर इंडिया को करें लाइक, शेर और सब्सक्राइब